आज हम सभी भारतिय तथा हमारे मित्र देशों के प्रतिनिधी इतिहास निर्मान के साक्षी हैं। स्वाधीन भारत में राश्ट्रिय स्वाभिमान एवं अस्मिता का प्रती यह नवनिर्मित संसत भवन प्रतेक देश वासी के लिए मंदिर समान है। इस लोक्षाही के मंदिर में सभी सम्मानित अतितियों का स्वागत करने के लिए मैं आमंत्रित करना चाहता हूँ राज्यसभा के माननिय उपसभापती श्री हरिवंश जी को माननिय श्री हरिवंश जी को। संसत के नौनिर्मित भवन के लोकारपन समारों के मुख्य अतिति आदर्णिय प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोधी जी। माननिय लोकसभाप ध्यक्ष स्री ओम बिर्ला जी भारत के पुरु राश्पती आदर्णिय श्री रामनात streaming जी के न्द्रिय मंत्री परिशत के माननिय सदसिगण पुरुप्रधान मंत्री आदरनी स्री एच्डी देवगौडा जी राज्यों के माननी मुख्य मंत्री गण विभिन देशों के राजदोत गण लोगसभा की पुरुअध्यक्ष माननिया स्रीमती सुमित्रा महाजन जी सुप्रिम कोट के माननी नयाधीस गण राज्यों के उप मुख्य मंत्री गण नेशनल कैप्टल टेरिट्री दिल्ली के उप राज्यपाल महोदै दिल्ली हाई कोट के माननीय मुख्य नयाधीस महोदै लोगसभा और राजसभा के माननीय संसत सहसे गण विभिन राजनितिक दलों के माननी अध्यक्षगन नोबल पुरसकार विजेता स्री केल्या सत्यार्थी जी टाटा समू के चेर परसन स्री एन चंद्र सेखरंजी प्रेस और मीडिया के सम्मानित साथियों उपस्थित गन्मान अतिथी जन देवियों और सज्जनों का हार्दिक स्वागत और अफिनंदन आजाद भारत की अश्मिता और हमारी संब्रिध लोक तांत्रिक विराशत का प्रतीक संसत के इस नय भावन को देश को समर्पित करने के एतिहासिक औसर पर आप सभी का स्वागत करना अत्यंत सम्मान और स्वभागी की बात है कि आजादी के अम्रित काल में उन्होंने अपने कुसल नत्रित और आसाधारन प्रयासों से स्वतंत्र भारत की जनता की आसाओं और आकांचाओं के अनरोप नए संसत्वहन की संकल्पना को मुर्थ रोप दिया है इसके लिए अपनी ओर से और समस्देशवासियों की ओर से उनका हार्दिक धन्यबाद और अभिनंदन आज हम सब एतिहासिक आसर पर इस भवन के प्रांगण में कत्रित हैं हमारे जैसे विसाल और जिवन्त लोगतंत्र के लिए यह गर्व का छण है सम्मानित अतिथिगन हमारा बरत्मान संसत भवन देश की लोगतंत्रिक गतिविधियों का जीवन केंद्र रहा है हमारी प्रगति का मार्ग दर्सक रहा है यह भौन भारत की सोतंत्रता प्राप्ति तथा अनेक सम्विधान निर्मान से लेकर हमारी गौरोसाली लोगतांत्री कियात्रा के दौरान अनेक इतिहासी घटनाओं का साक्षी रहा है बदलते समय के साथ माननी सदसेगण अपने संसदी अदाइत्तों के समुचित निर्वहन के लिए आधुनिक सुविधाओं एवंग नई तकनीक से युक्त एक नए संसद भवन की आवशक्ता महसूस कर रहे थे आने वाले वर्सों में परिसीमन के कारण सदस्यों की संख्या में बढ़ोत्री की संभावना एवंग संसद की बढ़ती हुई जिम्मेदारियों को देखते हुए बर्तमान संसद भवन में स्थान का अभाव भी महसूस किया जा रहा था यही कारण है कि संसद के दोनों सद्दों ने मानिय प्रधान मंत्री जी से सांसदों की दक्षता बढ़ाने और संसदी एक कामकाज की फिसियंसी बढ़ाने के उदेश्य से आधुनिक सुईधाओं और संसादनों से संपन एक नए स्टेट ऑफ द आर्ट भवन के निर्मान का आग रह किया था यहाँ अपार हर्स का विसे है कि मानिय प्रधान मंत्री जी ने अपनी देखरेख में धाई वर्सों से भी कम समय में भविस्थ की चनोतियों से निपटने में सक्षम एक आधुनिक संसद भौन तयार करवाया है यह भवन इंट और गारे की संरचना मात्र नहीं है बलकि देश की सरवच्च चुनी हुई संस्था के रूप में यह भवन देश के नागरिकों की आसाओं अपिक्छाओं और आकांच्छाओं की पुर्ति का माध्यम है यह नियाभौन अपने आप में वास्तु कला का सांदार उदारण है जिसमें देश की सांस्कृतिक विरासत और विविधिता की अद्भुद जलक मिलती है इसमें हमारी संसत की जरूरतों के अनुरूप सौंदर और प्रौद्योगी की का मिस्रण भी किया गया यह भवन त्रिकोडिये आकार के स्थान का अधिक्तम उप्योग सुनिश्चित करता है इसमें लोकसभा और राज्यसभा के कक्षों में पुराने भवन की तुलना में कहीं अधिक लोगों के बैठने का स्थान है इन कक्षों में प्रतेक सदस्य के लिए पूरी तरह डिजिकली वायर्ड इंटरनेट प्रोटोकॉल आधारीत प्रणाली एवन इंटिग्रेटेड मुल्टी मीडिया डिस्प्ले की सुविधा अत्रिक्त सुरक्षा बटन के साथ मतदान प्रणाली सहीत अन्याधुनिक क्यात्रा में आज का दिन एक महत्पू पड़ाओ है अगले पचीस वर्सों में जब हम अधादी का सताब्दी वर्स मना रहे होंगे तब इस अम्रित काल में निर्मित यह नया संसद भवन हमारे जन प्रतनिधियों के लिए प्रेना का स्रोत होगा इस भवन में बैटकर हमारी संसद देश के सुरणिम भविश्च के निर्मान के लिए अनेक काल जई निर्णय लेगी और वह दिन दूर नहीं जब भारत आने वाले वर्सों में विश्चु के लोकतांत्रिक देशों में सिखर पर होगा और समस्त विश्च को प्रभावी नित्रत्य देगा इनी सब्दों के साथ यहां पधारे सभी सम्मानी अतीतियों का पुना हार्दिक अभिनंदन और स्वागत धन्यवाद जैहिन